Hi guys, welcome back to Learnex. मैं हूं आपकी ट्रेनर मीरा। आज हम सीखने वाले हैं सारे के सारे tenses. Yes, but don't worry, मैंने आपके लिए एक आसान तरीका बता बनाया है। एक ही सेंटेंस लिया है जैसे आप देख सकते हो, और यही सेंटेंस ट्रैवल करेगा और हर एक टेंस में जाके आपको समझाएगा कि ये मैं टेंस हूँ और अगर मेरे बारे में बात कर रहे हो तो आपको ऐसे बोलना है। Simple Simple से ही स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि पहला टेंस है Simple Past Tense. ठीक है, Simple, ये एक्चुअली सारे ये तीन Simple है। ठीक है, तो इसको हटाती हूँ यहाँ से और यहाँ पे पास्ट लिख देती हूँ। तो Past Tense में क्या होता है, हमेशा जैसे यहाँ पे एक वर्ब आएगा, हर एक सेंटेंस में एक सब्जेक्ट होता है, एक वर्ब होता है और एक ऑब्जेक्ट होता है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट है पिज्जा, सब्जेक्ट है शी क्योंकि हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। उसके बारे में क्या बात कर रहे हैं <clears throat> वो और पिज्जा, खाली ये नहीं है ना उसने पिज्जा के क्या साथ क्या किया, बनाया नहीं, खाया, तो ये है वर्ब। तो ये हमारा सेंटेंस बन गया यहाँ पे। अब एट, एट है, अगर ये वर्ब है ईट, तो ईट को Past Tense में कहते हैं एट। ठीक है, तो हम इसके बहुत सारे वर्जन्स देखने वाले हैं जो कि यहाँ पे लिखे हुए हैं। She ate pizza, यानी उसने पिज्जा खाया। समझो बात को, उसने पिज्जा खाया। कब खाया? थोड़ी देर पहले खाया या फिर कल खाया या फिर एक हफ्ते पहले खाया। ठीक है, तो फ्रिज में जो पिज्जा रखा हुआ था उसने वो खाया। Simple सेंटेंस है, simple past tense, she ate pizza. ठीक है, अब मूव करते हैं नेक्स्ट Simple की तरफ। Simple Tense है ये प्रेजेंट। तो मैंने ये इस हिसाब से इसीलिए लिखा है क्योंकि मान लीजिए अगर ये टाइमलाइन है, ठीक है, ये हमारी ज़िंदगी है, पास्ट यहाँ आता है, बीच में प्रेजेंट आता है जो कि हम जी रहे हैं, और यहाँ पे फ्यूचर आ गया। तो मैंने इसी हिसाब से ये सारे बनाए हैं। पहले पास्ट आएगा, फिर हम प्रेजेंट के बारे में बात करेंगे, फिर फ्यूचर। अब देखिए she eats pizza. अब ईट्स, ईट ये जो वर्ब है इसका प्रेजेंट में क्या बन गया, ईट्स। ठीक है, लेकिन she Eats, but अगर मैं आई के बारे में बात कर रही हूँ, खुद के बारे में, तो आई ईट।
एस नहीं आता है इसमें, ठीक है? तो शी ईट्स पिज्जा, वो पिज्जा खाती है। क्या कह रहे हैं हम? वो खाती है, अभी भी वो खाती है, पहले नहीं खाती थी, खाएगी नहीं, वो अभी भी खाती है। तो सिंपल Present Tense है शी ईट्स पिज्जा, वो पिज्जा खाती है। यहाँ पे एट है, यहाँ पे ईट्स है। अगर आई मैं लिखना चाहती हूँ आई, तो आएगा आई ईट पिज्जा, जैसे यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ठीक है। अब चलते हैं सिंपल, कौन सा टेंस आएगा नेक्स्ट? Future tense, correct. तो Future Tense में क्या आता है? शी विल ईट पिज्जा, यानी कि हम कह रहे हैं कि वो पिज्जा खाएगी। तो जैसे यहाँ पे एट है Past Tense में, ईट या ईट्स है Present Tense में, वैसे ही यहाँ आता है विल प्लस वर्ब, वर्ब का पहला फॉर्म जो कि है ईट। तो हमने लिखा Future Tense में will plus first form of verb जो कि है eat. She will eat pizza, वो पिज्जा खाएगी। कब खाएगी? थोड़ी देर में खाएगी, दो मिनट में खाएगी, पाँच मिनट में खाएगी, कल खाएगी। She will eat pizza, don't worry, आपने पिज्जा बनाया है मम्मा, वो खा, खाएगी। समझ में आई बात कि सिंपल Future Tense में विल सब्जेक्ट जो कि शी है, विल ईट पिज्जा, ठीक है। I will eat pizza, they will eat pizza, she will eat pizza, he will eat pizza. Basically will eat is common, यानी will plus first form of verb ही आएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ जो कि है परफेक्ट। तो ये तीनों क्या है? परफेक्ट, ये सारे Perfect Tense हैं। जैसे अभी हमने यहाँ पे देखा, ये है परफेक्ट Past Tense, ये होगा परफेक्ट Present Tense और ये होगा perfect Future Tense. Okay, perfect past, present और फ्यूचर। अब देखते हैं क्या होता है पिज्जा का इसके साथ। शी हैड ईटन पिज्जा, क्या कह रहे हैं हम यहाँ पे? हैड प्लस ईटन, ईटन। देखो इसका टेबल कैसे चेंज हो रहा है, आप नोटिस करना यहाँ पे। शी हैड ईटन पिज्जा, यानी कि हम कह रहे हैं वो पिज्जा खा चुकी। क्या कह रहे हैं हम? वो पिज्जा खा चुकी। यहाँ पे क्या है? शी एट पिज्जा, उसने पिज्जा खाया, सिंपल में रखा है। वो पिज्जा खा चुकी अगर आपको कहना है तो हैड ईटन पिज्जा। कब आप, आप अगर पूछो तो she had eaten pizza when, she had eaten pizza when You had already given it to her in the plate, यानी आपने जब उसको प्लेट में दिया तब वो उसने वो पिज़्ज़ा खा चुकी है ना। तो Past Perfect Tense में आता है had plus eaten. They had eaten pizza, I had eaten pizza, we had eaten pizza. Had eaten same आता है, ईटन और हर जगह पे सेम आएगा हैड के साथ। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं Perfect Present Tense, मतलब अभी क्या हो रहा है। She has eaten pizza. मान लो ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आ, मैं इसके हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, ये लड़की के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे कहना चाहते हैं कि वो पिज़्ज़ा खाती है, मतलब ऐसे नहीं है कि वो पिज़्ज़ा खाती थी पहले, अब नहीं खाती है, अब वो डाइटिंग पे है, वो वाली बात नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे सिचुएशन ये बताती है that she has eaten pizza, वो पहले उसने वो पहले पिज़्ज़ा खाया है पहले और अभी भी खाती है। She has eaten pizza, ये है Perfect Present Tense. वो पिज़्ज़ा खाती है, ठीक है, खा चुकी नहीं, खा रही है नहीं, वो पिज़्ज़ा खाती है, अभी भी वो उसको अच्छा लगता है तो वो खाती है। हैज़ ईटन, यहाँ पे क्या ध्यान रखना है, हैड का बन गया, हैड आता है Past Tense में, ये दिमाग में करना है फिट टाइटली। और प्रेजेंट में जब भी हम बात करते हैं तब हमेशा हैज आता है। आप आगे जाकर भी देखोगे कि कैसे हैज आता है, ईट्स आता है, इज या हैज बीन, ठीक है। अभी इस पे फोकस करते हैं। She has eaten pizza, उसने पहले पिज्जा खाया है और वो अभी भी खाती है, डाइटिंग पे नहीं है, बंद नहीं किया है। Got it, great. अब आता है Perfect Future Tense. तो फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा इस पिज्जा के साथ? She will have eaten pizza, यानी जब हम घर पहुंचेंगे, ठीक है, हम लोग जब दो घंटे बाद घर पहुंचेंगे वो पिज्जा खा चुकी होगी, ठीक है, ऐसा हम लोग बोल रहे हैं, लेकिन फ्यूचर में बात कर रहे हैं, पास्ट में बात नहीं कर रहे हैं। जहां पे हमने यहाँ पे पास्ट में बात किया है वो पिज्जा तब खा चुकी होगी, लेकिन सेंटेंस कंप्लीट करना है she will have eaten pizza when by the time we reach home, मतलब जब तक हम घर पहुंचेंगे तब तक उसने पिज्जा खाया होगा, होगा। फ्यूचर क्या इंपॉर्टेंट है? Will plus have plus eaten. आप देखिए Perfect Tense में कॉमन क्या है? ईटन, ईटन, ईटन। सिर्फ चेंज क्या हो रहा है? हैड Past Tense में आया, हैज Present Tense में आया और will have आया फ्यूचर में, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे की सेगमेंट की तरफ, जो कि है ये तीन सेंटेंसेस। अब ये जो तीन सेंटेंसेस हैं गाइस, ये कंटिन्यूअस सेंटेंसेस हैं। मैं यहाँ पे मार्क करती हूँ, यहाँ पे सिर्फ लिखती हूँ ऊपर हेडिंग में ये सारे कंटिन्यूअस Tenses हैं। शुरुआत करते हैं पहले टेंस के साथ जो कि है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस ठीक है? ये है पास्ट। अब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का मतलब क्या होता है? मैं कंटिन्यूअस का मतलब समझाती हूँ आपको। मतलब जो भी क्रिया, जैसे यहाँ पे ईटिंग है, चलना होगा, खाना, यहाँ पे जो खाना है, चलना है, डांस करना है, जो भी क्रिया है, जो भी वर्ब है, वो चलती रहती है। जब हम वो क्रिया जब ख़त्म नहीं होती है, जब उसके बारे में बात कर रहे होते हैं ना, तब हम कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल करते हैं यूजुअली। अब देखते हैं ये वाले सिचुएशन में क्या हो रहा है। She was eating pizza, यानी जब हम उसके घर गए या जब मैंने उसको कॉल किया, वो क्या कर रही थी? पास्ट टेंस में जब मैंने उसको कॉल किया तब वो क्या कर रही थी? वो पिज़्ज़ा खा रही थी। इसीलिए हमने लिखा है was eating. Was plus eating. Table में एक और वर्ड ऐड हो गया, नया वर्ड है ईटिंग। ठीक है, तो ये आप एक, ये एक ईट का कॉन्जुगेशन टेबल है जो आप बाद में आ, लिख लेना अगर आप चाहते हो तो। लेकिन पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में हम लिखते हैं she was eating pizza. Sentence को कंप्लीट करना है immediately when we called her. When we reached home she was eating pizza. वो पिज़्ज़ा खा रही थी। क्या उसने खाना बंद किया था तब तक? नहीं, वो एक्टिविटी चल रही थी और बीच में आप वहाँ पे चले गए या कॉल किया, इसलिए उसकी एक्टिविटी बीच में रुक गई थी तब। अब देखते हैं हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कैसे बोलेंगे इसी सेंटेंस को। तो ये है tense present. She is eating pizza, तो ये तो बहुत ही सिंपल है। वो क्या कर रही है अभी? क्या, हाय हेलो, अभी क्या कर रहे हो तुम? क्या वो she is eating pizza. What is she doing? She is eating pizza, यानी वो अभी पिज्जा खा रही है। तो ये बनता है आपका प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। देखिए यहाँ पे पास्ट में वॉज ईटिंग है और प्रेजेंट में इज ईटिंग है। खा रही थी, खा रही है। अब फ्यूचर में देखते हैं क्या है, वो खा रही होगी। फ्यूचर में हम ये कह रहे हैं कि वो खा रही होगी, she will be eating pizza. यानी हम कह रहे हैं कि जब हम आ, उसको इनवाइट करेंगे या फिर हम उसके घर पे जाएंगे या जो भी है, सेम सिचुएशन अगर हम ले रहे हैं तो भी हम कहेंगे she will be eating pizza, वो पिज़्ज़ा खा रही होगी। जब तक हम उसके घर पे पहुंचेंगे तब वो शायद ख़त्म भी कर चुकी होगी, you never know. <clears throat> लेकिन फ्यूचर में we are saying she will be eating pizza, वो पिज़्ज़ा खा रही होगी। मैं इसीलिए दोहरा रही हूँ ताकि मैं चाहती हूँ कि आपके दिमाग में बिल्कुल ये सारी चीज़ें फिट हो जाए आज के आज ही, बिल्कुल इसी लेसन के साथ। ठीक है, let us move on. The next tense is perfect continuous. अब इसका और उसका मिक्सचर है, ठीक है? ये सेगमेंट का और ये सेगमेंट का मिक्सचर है perfect continuous tense. Same follow कर रहे हैं हम, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर, ठीक है? तो मैं सिर्फ पी ए लिखती हूँ क्योंकि यहाँ पे जगह की हमें कमी है, इसीलिए past. She had been eating pizza. जैसे हमें, हम यहाँ पे एक चीज़ याद रखना है, had plus been plus eating, eating यहाँ से हमने लिया है, मतलब वो कब खा रही थी, ये पास्ट में हो गया। She had been eating pizza, वो पिज़्ज़ा खाती थी, पहले से खाती आ रही है और खाती थी, ऐसे नहीं है कि वो खा चुकी है या खा लिया है, वो पिज़्ज़ा खाती थी पहले से, तो पर ये पास्ट में है, जब से वो छोटी थी she had been eating pizza. समझ में आई बात? जब से वो छोटी थी तब से वो पिज़्ज़ा खाती आई है और <clears throat> वो क्रिया मिक्स है क्योंकि वो कंटिन्यूअस भी है, आपको ये ध्यान में रखना है। पास्ट है, परफेक्ट है, लेकिन कंटिन्यूअस है। अब वही क्रिया को हम जब प्रेजेंट में कह रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे ऑब्जर्व किया है, अगर यहाँ पे हैड आता है और यहाँ पे हैज आता है तो प्रेजेंट में आता है हैज, पास्ट में आता है हैड। अब यहाँ पे एक ही चीज ऐड हो रही है कंटिन्यूअसली जो कि है been, B E E N. She has been eating pizza, वो बचपन से अभी तक पिज़्ज़ा खाती आ रही है। ये मतलब है इसका कि अभी भी प्रेजेंट में वो खाती है, खाया नहीं है, खाती है। She had been eating pizza, she has been eating pizza. कब से? बचपन से। अभी भी खाती है? हाँ खाती है, तभी तो मैं कह रही हूँ कि she has been eating pizza. समझ गए बात को? ग्रेट। अभी मैं इसको भी अंडरलाइन करती हूँ ताकि आपको समझ में आए। अब बढ़ते हैं हमारे Future Perfect continuous tense की तरफ। She will have been eating pizza. यहाँ पे हम कह रहे हैं फ्यूचर में, क्या कह रहे हैं हम कि जब भी फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे वो एक साल हो, चाहे वो एक महीने बाद हो, डाइट वाइट कुछ नहीं है, सब छोड़ दिया। She will have been eating pizza. कब से? सेम आंसर, बचपन से। दो साल में उसको हो जाएँगे बीस साल, बीस साल से वो पिज्जा खाती आ रही है। And in the next two years, यानी अगर आप कल भी जाके देखो उसके घर में, तो she will have been eating pizza, वो पिज्जा ही खाती रही होगी। ये मतलब है। और आपको ये कहना है कि ये एक्टिविटी आज भी जारी है, कल भी थी और दो दिन के बाद या कल भी जारी होगी, इसीलिए वो कंटिन्यूअस टेंस में जा रहा है। और will plus have plus been plus eating, ठीक है। मैं फिर से दो मिनट के अंदर आपको एक बार पूरा का पूरा समझा दूंगी एक सेकंड में। एट, फोकस, मैं आपका फोकस कर रही हूँ बेसिक चीजों पे। Ate past, eats present, will eat. अभी देखना सेम टू सेम आगे बढ़ रहा है। एड में क्या, सिर्फ ऐड क्या हो रहा है, हैड। हैड कब होता है, पास्ट में होता है। उसके साथ क्या लगता है, E N, she had eaten, has eaten present में आएगा और विल हैव ईटन, यहाँ पे had plus eaten, has plus eaten, will have plus eaten. अब बढ़ते हैं कंटिन्यूस की तरफ। जैसे ही कंटिन्यूस आएगा वैसे आई एन जी आएगा। जैसे आई एन जी आएगा पास्ट में हैड हट जाएगा और वॉज ऐड हो जाएगा। इज ऐड होगा क्योंकि आई एन जी है, प्रेजेंट में इज आई इज ईटिंग आएगा और will be eating, I N G I N G. अब दोनों को मिक्स कर दो, परफेक्ट को और कंटिन्यूस को मिक्स कर दो और बनाओ परफेक्ट कंटिन्यूस। जैसे ही मिक्स करोगे वैसे हैड भी आ जाएगा यहाँ से निकल के, ठीक है। ई एन जो है उसका बिन बन जाएगा और ईटिंग का ईटिंग नीचे से आ जाएगा, और वैसे ही हैज बिन ईटिंग और विल हैव बिन ईटिंग, ये पूरा मिक्सचर बन गया है। तो ये है आपके टेंसेस। ये छोटा सा एक टेबल है यहाँ पे, इसको आप नोट कीजिए। लेकिन इतना सिंपल है टेंस को समझना, आप जैसे ही उसको हिंदी में कन्वर्ट करोगे आपके दिमाग में फिट, ठीक है, ये मेरी गारंटी है। आप इसको ज़रूर पढ़ना एक और बार, इसको अप्लाई करना, इसकी प्रैक्टिस करना। मैं आपके लिए एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नया लेसन और जो आपके फ़ायदे का होगा वो लेके बहुत ही जल्दी मिलूंगी, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही guys. Make sure you are practicing, make sure you are smiling, spread lot of love. This is me Meera signing off for the day guys. Bye.